लक्ष्य निश्चित होते ही आपके कर्म एक यात्रा का रूप ले लेते हैं और फिर आज नहीं तो कल आप अपने लक्ष्य पर पहुंच ही जाते हैं। एक नेता जितना सरल हो उतना ही अपने समाज और अपने लोगों के लिए काफ़ी बेहतर तरीके से कार्य कर सकता है और जो लोगों की पीड़ा, अपनी पीड़ा को मानकर निस्वार्थ भाव से लोगों की मदद करे, वह समाज का सच्चा एवं ईमानदार नेता होता है। जब हमने एक ऐसे ही सक्षम नेता के बारे में जानने का प्रयास किया तो ये सारी खूबियां हमने पाई एक ख़ास शख्सियत के अंदर, और वो शख्सियत हमारे आज के ख़ास कार्यक्रम के मेहमान भी हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं ललित यादव सिंह जी की, जो कि प्रगतिशील समाजवादी पार्टी फैज़ाबाद में जिला अध्यक्ष के रूप में काफ़ी समय से जनता के हित के लिए कार्य कर रहे हैं। इन्होंने पूर्व में छात्र राजनीति से अपने राजनीतिक कार्यों को समाजवादी पार्टी के साथ शुरू किया। अब वो प्रगतिशील समाजवादी पार्टी में प्रदेश अध्यक्ष के पद पर कार्य कर रहे हैं। आइए जानते हैं ललित यादव सिंह जी ने किस तरीके से छात्र राजनीति से अपनी राजनीतिक पार्टी को शुरू कर जिला अध्यक्ष तक पहुंचने का सफ़र कैसे शुरू किया और वह कितने संघर्षों के बाद जिला अध्यक्ष के पद तक पहुंच पाए। आइए जानते हैं जिला अध्यक्ष ललित जी के साथ उनके संघर्षों की कहानी, उन्हीं की जुबानी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं ONN NEWS का खास कार्यक्रम खास मुलाकात। जैसा कि आप पूर्व में जानते हैं कि खास मुलाकात में हम उन सम्मानित लोगों से आपको रूबरू करवाते हैं जिन्होंने समाज में अपनी प्रतिभा और समाज के लिए जो बीड़ा उठाया है समाज को और अ, साफ तौर से लोगों को अ, सच्चाई दिखाने के लिए। हमारे साथ ऐसे ही आज मेहमान मौजूद हैं जो कि किसी परिचय के मोहताज नहीं हैं और प्रगतिशील समाजवादी पार्टी से फैज़ाबाद के जिलाध्यक्ष हैं। हम उनसे भी जानेंगे उनकी किस तरीके की राजनीतिक जर्नी रही और कब उन्होंने अपने राजनीतिक करियर को शुरू किया, किस तरीके से उन्होंने इस इन संघर्षों को पूरा करने के बाद आज जिला अध्यक्ष का जो पद है वो संभाला है, किस तरीके से प्रगतिशील समाजवादी पार्टी में उन्होंने अ, इस दायित्व को निभाया। सर, पहले तो हमारे खास कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। पहले तो हम आपसे यही जानना चाहेंगे किस तरीके की आपकी राजनीतिक जर्नी रही, क्या प्रगतिशील समाजवादी पार्टी से ही आपने अपना राजनीतिक करियर शुरू किया या उससे पूर्व में ही अ, आपका राजनीतिक करियर शुरू हुआ?
मैं राजनीति में छात्र जीवन से हूँ और मैं पूर्वांचल के सबसे बड़े महाविद्यालय साकेत महाविद्यालय, कासू साकेत महाविद्यालय का स्टूडेंट रहा और मैं वहाँ छात्र राजनीति करता था। उसके बाद समाजवादी पार्टी का जब गठन हुआ उन्नीस सौ बानवे में। उस समय हम लोग समाजवादी पार्टी में छात्र सभा छात्र सभा की राजनीति करते थे और मैं छात्र सभा का विधानसभा अध्यक्ष अयोध्या का रहा। उसके बाद समाजवादी पार्टी युवजन सभा का मैं विधानसभा अध्यक्ष अयोध्या रहा। मैं क्षेत्र पंचायत का चुनाव भी लड़ा था, चुनाव जीता और हमारा करियर पच्चीसों साल का समाजवादी पार्टी में बड़ी मजबूती से रहा और ज़िले स्तर पे मुझे समाजवादी पार्टी में जिला अध्यक्ष बनाने के लिए आदरणीय स्वर्गीय मित्र सेन यादव जी ने प्रस्ताव करके माननीय मुलायम सिंह यादव जी के पास भेजा था, जिसमें बड़ी मजबूती से मेरा नाम चल रहा था, लेकिन राजनीतिक प्रतिद्वंदता के चलते हुए पुनः जो पहले जिला अध्यक्ष माननीय जयशंकर पांडे जी हम लोगों के राजनीतिक गुरु थे, उनको पुनः नेताजी ने जिला अध्यक्ष बनाया और मैं फिर पीछे हटा। इसके बाद पार्टी में बड़ी ईमानदारी निष्ठा से हम लोगों ने समाजवादी पार्टी में काम किया। समाजवादी पार्टी की सरकार बनने के बाद फैज़ाबाद ज़िले में कुछ लोगों का नाम लेके अच्छा नहीं होगा, जो माननीय अखिलेश यादव जी के करीबी बताए जाते थे या अपने आप को मानते थे या उनको मान ही लीजिए, उनके द्वारा कार्यकर्ताओं का तमाम शोषण किया गया और समाजवादी पार्टी के पुराने कार्यकर्ताओं, नेताओं को किसी प्रकार का लाभ नहीं मिलने दिया गया और उनको अपमानित भी होना पड़ा सरकार में। उसी कड़ी में मेरा भी नाम था। तो फैज़ाबाद के कुछ तथाकथित नेताओं के कारण हम लोग दुखी थे और आदरणीय शिवपाल सिंह यादव जी ने जब उन्होंने प्रगतिशील समाजवादी पार्टी का गठन किया, फैज़ाबाद वो अयोध्या दर्शन पर आए हुए थे और मेरी मुलाकात हुई, उनसे हमारी वार्ता हुई, वो हमारी बातों से हमसे संतुष्ट थे। यहाँ से जाने के बाद उन्होंने जब प्रगतिशील समाजवादी पार्टी का गठन किया तो पहले ही लिस्ट में उन्होंने मेरे नाम का घोषणा कर दिया जिला अध्यक्ष के लिए। तब से मैं प्रगतिशील समाजवादी पार्टी को फैज़ाबाद में मजबूत करने के लिए रात दिन जो भी मुझसे बन पाता मेहनत करता हूँ और प्रगतिशील समाजवादी पार्टी को एक नई दिशा देने के लिए लगातार काम कर रहा हूँ।
सर, जिस तरीके से आपने बताया कि आपकी जो राजनीतिक शुरुआत है वो कहीं ना कहीं अ, समाजवादी पार्टी से है, छात्र रा-, राजनीति में भी आप सक्रिय रहे, उसके बाद प्रगतिशील समाजवादी पार्टी, तो क्या लगता है अब लगभग अ, दो साल का भी समय नहीं बचा है जो लोकसभा का चुनाव होना है, अगर विधानसभा का अगर देखा जाए तो जो सामंजस्य है दोनों पार्टियों के बीच बन रहा है, चाचा भतीजे की बात हो रही है और सामंजस्य की बात की जाए तो अगर विलय होता है इन दोनों पार्टियों का विधानसभा चुनाव में तो किस तरीके से कितनी मजबूती के साथ अ, दोनों पार्टियां चुनाव में उतरेंगी?
ये तो पूरे प्रदेश में जग जाहिर है कि बगैर शिवपाल यादव के, प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के, समाजवादी पार्टी अकेले अपने बूते उत्तर प्रदेश में सरकार नहीं बना पाएगी। ये समाजवादी पार्टी के जो चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशी हैं, जो विधायक हैं, जो पूर्व मंत्री हैं, वो स्वयं कहा करते हैं कि अगर चाचा जी नहीं आए तो हम लोग जो है पुनः उसी धरातल पर लेट जाएंगे। इसलिए बड़ी आवश्यकता समाजवादी पार्टी को भी है शिवपाल यादव को। अगर शिवपाल यादव उनके साथ नहीं जुड़ेंगे तो कहीं न कहीं जो पिछली घटना हुई है लोकसभा चुनाव की, पिछले विधानसभा चुनाव की, जो दिक्कतें आई हैं वो दिक्कतें पुनः भी आ सकती हैं।
अगर बात की जाए चुनाव तो 2022 में है, लेकिन जो अभी आपने धरातल की बात करी, धरातल पर अभी क्या आपको लगता है क्या जिम्मेदारियां प्रगतिशील समाजवादी पार्टी की हैं, लोगों के प्रति क्या जिम्मेदारियां होनी चाहिए कि वो 2022 के इलेक्शन में जो अगर सामंजस्य बनता है दोनों पार्टियों के बीच में तो वो सामंजस्य को जिताएंगी, या अगर किसी कारणवश प्रगतिशील समाजवादी पार्टी अकेले ही चुनाव लड़ती है तो किन मानकों को लेकर के चुनाव में उतरेगी?
प्रगतिशील समाजवादी पार्टी जब से गठन हुआ है, पूरे प्रदेश में वर्तमान सरकार के खिलाफ तमाम अन्याय अत्याचार जो प्रदेश में हुआ है, आदरणीय शिवपाल सिंह यादव एक ऐसे नेता हैं जिन्होंने लखनऊ में राजभवन का घेराव किया और लखनऊ में रोड जाम करने का काम किया। तमाम मांगों को लेकर के, किसानों के, छात्रों के, नौजवानों के मांग को लेकर के उन्होंने रोड पर उतरने का काम किया है। और फैज़ाबाद ज़िले की मैं बात करूं तो फैज़ाबाद ज़िले में एक साल पहले एक बड़ी घटना हुई थी, एक प्रधान की दिन दहाड़े हत्या कर दी जाती है और पूरे फैज़ाबाद में कोई उस आदमी का हाल चाल लेने नहीं पहुंचा था। अब यहीं फैज़ाबाद में आदरणीय शिवपाल सिंह यादव ने पूरी ताकत के साथ फैज़ाबाद आने का काम किया था और पूरी फैज़ाबाद की जनता आज भी आदरणीय शिवपाल यादव को मानती है और एहसान मानती है कि आदरणीय शिवपाल यादव ने दो दो बड़ी घटनाएं यादवों की हत्या फैज़ाबाद में हुई। एक समाजवादी पार्टी लोहिया वाहिनी का विधानसभा अध्यक्ष गोसाईगंज का था, उसकी भी हत्या कर दी जाती है और उसको भी कोई भी सहयोग नहीं मिला समाजवादियों का। और आदरणीय शिवपाल यादव ने वहाँ से टीम गठित करके भेजा और सारे लोग आए और उसके बाद उस परिवार से मुलाकात किए और उस परिवार को ले जा कर के आदरणीय शिवपाल यादव जी से मिलवाए। उन्होंने भरोसा दिलाया, भरोसा दिया कि कोई भी ज़रूरत होगी हम आपके साथ रात दिन खड़े हैं। अब वही घटना हल्ले द्वारिकापुर मिल्कीपुर में प्रधान की हत्या कर दी जाती है तो आदरणीय शिवपाल यादव जी स्वयं फैज़ाबाद चलकर आते हैं और उस व्यक्ति की लड़ाई लड़ते हैं, उन लोगों को न्याय मिलता है। इसलिए फैज़ाबाद की जनता आज भी बहुत मजबूती से शिवपाल जी के साथ खड़ी है और वो इंतज़ार कर रही है उस घड़ी का जब शिवपाल जी यादव जी यहाँ अपना कदम बढ़ाएंगे 2022 में, चाहे वो गठबंधन के साथ, चाहे वो अकेले आएंगे, उनके साथ जनता और पब्लिक और यहाँ के कार्यकर्ता खड़े रहेंगे।
ललित जी, जिस तरीके से आपने राजभवन का जिक्र किया, राजभवन का घेराव, मुझे भी याद आ रहा है कि बड़ी संख्या उस जो, जो जुलूस था जहां पर उनके बेटे जो हैं उन्होंने भी पूरा सहयोग किया, जो यूथ ब्रिगेड है, तमाम जो जितने भी ब्रिगेड्स हैं उन्होंने शिवपाल सिंह यादव अपने नेता का सहयोग किया। लेकिन वहीं पर अगर बात की जाए, चुनाव अभी पूर्व में भी हुआ, अभी निकाय चुनाव भी आने वाले हैं, तो किस तरीके से निकाय चुनाव को लेकर के पार्टी क्या मैदान में उतरेगी या सिर्फ लोकसभा विधानसभा चुनाव में ही अपनी जो भागीदारी है वो प्रेषित करेगी?
अब इस चुनाव के संबंध में आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी अभी ये तमाम महामारी के चलते, लॉकडाउन के चलते कोई निर्णय, कोई फैसला लिया नहीं गया है। अभी 16 तारीख को आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने सभी मंडल प्रभारियों की मीटिंग बुलाया है। उनका जो भी आदेश होगा, अगर निकाय चुनाव में उन्होंने कहेंगे प्रत्याशियों को उतारा जाए, तो मैं तो फैज़ाबाद में कई अपने साथियों को जिला पंचायत का चुनाव लड़ने के लिए, प्रधानी का चुनाव लड़ने के लिए, उनको प्रचार करने के लिए मैं बोल दिया हूँ और वो कर भी रहे हैं। और हमें लगता है कि जब जिस भी स्थिति में हमारे जो नौजवान, जो भी साथी हमारे साथ हैं, मैं उनको जहाँ भी चुनाव अगर वहाँ से निर्देश हुआ साथ में लड़ने का किसी के, तो उसके साथ रहूँगा। यदि नहीं होता है तो फिर हम अलायंस करेंगे अपने पार्टी के, अपने बैनर तले, अपने झंडे के साथ हम फैज़ाबाद में निकाय चुनाव भी लड़ाएंगे।
तो ये थे हमारे साथ ललित यादव जी, जिन्होंने बताया कि जो प्रदेश स्तर की राजनीति है वो कहीं ना कहीं अभी शुरू हुई है, लेकिन अगर मंडलों की बात की जाए तो हम लोग पूरी तरीके से तैयार हैं और 2022 का चुनाव अगर हम लेकर के चले या निकाय चुनाव को लेकर के चले, हम पूरी तरीके से अपनी जो भागीदारी है वो हम पूरी तरीके से लोगों के बीच रख रहे हैं और हम इस बार चुनाव में अपनी भागीदारी भी ज़रूर दिखाएंगे।